आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको selector switch का wiring इतना बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा, जिससे कि जब भी आपको कभी किसी भी selector switch का wiring करना हो तो आप आसानी से उस selector switch का wiring कर सकोगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब भी आप कभी किसी selector switch का wiring करने जाओ तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि आपके पास में जो selector switch है उस selector switch का वर्किंग क्या है, यानी कि किस काम के लिए उसका उपयोग किया जाएगा। जैसे कि आपको मालूम ही होगा कि selector switch बहुत सारे टाइप के आते हैं। जैसे कि फिलहाल के टाइम पे जो मेरे पास में selector switch है, ये selector switch मेरा ऑटो मैनुअल वाला selector switch है। इसके अलावा आपको अमीटर वाली selector switch मिल जाएगा, वोल्ट मीटर वाली selector switch मिल जाएगा और भी बहुत सारे एप्लीकेशन के लिए अलग-अलग तरीके से selector switch का डिजाइन किया जाता है। तो फिलहाल के टाइम पे ये जो मेरे पास में selector switch है, ये selector switch मेरा थ्री पोजीशन वाली है। थ्री पोजीशन क्यों कह रहा हूँ एक बार समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे आप देखोगे तो लिखा हुआ है वन, उसके बाद यहाँ पर जीरो और यहाँ पर टू, यानी कि इस selector switch को यदि मैं एक नंबर के पोजीशन पे रखता हूं तो एक आउटपुट पावर सप्लाई यहां से जनरेट हो जाएगा। उसके बाद जब मैं इस selector switch को जीरो पोजीशन पे सेलेक्ट करूंगा तो उस कंडीशन में selector switch हमारा आउटपुट कमांड को जनरेट नहीं करेगा। ओके, इसके बाद जब हम selector switch को दो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करेंगे तो जो हमारा selector switch होता है, ये selector switch हमारा दूसरे टर्मिनल से आउटपुट कमांड को जनरेट करेगा। यानी कि आप ये कह सकते हो कि ये जो मेरे पास में selector switch है ये हमारा ऑन ऑफ ऑन, यानी कि थ्री पोजीशन वाला है, जिसमें से एक ऑफ पोजीशन है और दो ऑन पोजीशन है। ओके, तो इतना चीजें आपको समझ में आ गया इस selector switch के बारे में। ओके, अब जब भी आप कभी selector switch का wiring करने जाओ तो सबसे पहले आप वहां पे ये देखिए कि आपका जो selector switch है उसको यदि आप जीरो पोजीशन पे रख देते हो तो उस कंडीशन में आपको किस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी मिलता है और किस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी नहीं मिलता है। ओके, आप यदि यहाँ पर काउंट करने जाओगे तो आपको टोटल बारह टर्मिनल मिल जाएगा। ओके, दूसरे selector switch में हो सकता है कि कम टर्मिनल हो, किसी किसी selector switch में ज़्यादा भी आपको मिल जाएगा। बस आपको केवल कॉन्सेप्ट को समझना है किस प्रकार से wiring करना है। ओके, तो फिलहाल के टाइम पे इस selector switch में बारह टर्मिनल है। अब यहाँ पे जो टोटल बारह टर्मिनल दिया गया है इसमें से यहाँ पर तीन सेक्शन बनाया गया है, वन टू थ्री। ओके, यानी कि इस selector switch का जो ये वाला सेक्शन है ये सेक्शन एक कॉन्टैक्ट है, इसके बाद बीच वाला जो सेक्शन है ये अलग कॉन्टैक्ट है और तीसरा वाला अलग कॉन्टैक्ट है। यानी कि आपको यहाँ पर तीन अलग अलग N O N C contact मिल जाएगा। ओके, तो इस selector switch का जो पहला सेक्शन है उसमें आपको टोटल चार टर्मिनल मिल जाएगा, दो यहाँ पर और दो यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर चार टर्मिनल बना देता हूँ। ओके, यहाँ पर हो गया दो और यहाँ पर दो, यानी कि कुल मिला के चार टर्मिनल हो गए। ओके, अब यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट हमारा किस प्रकार से उसको हमें चेक करना पड़ेगा, तो इसके लिए हमें मल्टीमीटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब ये जो मल्टीमीटर है इसको मैंने कंटिन्यूटी पोजीशन पे रख दिया हूँ। ओके, अब यहाँ पे जो मेरा selector switch है, इस selector switch का जो सबसे पहला टर्मिनल है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर नंबरिंग किया गया है, आपको शायद दिख रहा होगा कैमरे में, ओके दिख रहा है। ये जो टर्मिनल है ये वन नंबर का टर्मिनल है और ये वाला थ्री नंबर का टर्मिनल है। तो सबसे पहले मैं इन दोनों का कंटिन्यूटी कर लेता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर इस प्रकार से मल्टीमीटर के प्रोब को लगा के कंटिन्यूटी को चेक करूंगा। आप यहाँ पे देखेंगे हमारा मल्टीमीटर बीप का आवाज कर रहा है। तो हमने यहाँ पे पाया कि यहाँ पे जो हमारा चार टर्मिनल था, इन चारों में से हमारा जो एक, दो, तीन, चार, ओके, ये चार टर्मिनल है अलग अलग। अब यहाँ पे जो एक और तीन है, इन दोनों में हमें कंटिन्यूटी मिल रहा है, यानी कि आप ये कह सकते हो कि ऑफ पोजीशन में एक नंबर और तीन नंबर का जो टर्मिनल है ये आपस में शॉर्ट है। ओके, ये जो एक और दो नंबर का टर्मिनल है इस पे भी कंटिन्यूटी को चेक कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर हमारा दो नंबर का टर्मिनल है तो इसके साथ मैंने एक प्रोब को कनेक्ट कर दिया और हमें एक नंबर पे चेक करना है, तो एक नंबर यहाँ पर है। ओके, तो मैं यहाँ पे दूसरे प्रोब को लगा देता हूँ। आप देख सकते हो कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। ओके, यानी कि ये दोनों कॉन्टेक्ट अभी ओपन कंडीशन में है। ओके, अब यहाँ पे तीन और चार में भी चेक कर लेते हैं। तीन नंबर का टर्मिनल हमारा ये वाला हो गया और उसके बाद चार नंबर का टर्मिनल इसके पीछे साइड होगा यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, यानी कि आप यहाँ पे ये कह सकते हो कि जो हमारा तीन और चार नंबर का टर्मिनल है ये ओपन कंडीशन में है। आप दो और चार में भी चेक करोगे तो आपको कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा। दो और चार यहाँ पर है, मैं इसको चेक करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको केवल ये समझना है कि जो हमारा एक और तीन नंबर का टर्मिनल है ये हो गया कॉमन टर्मिनल। ओके, अब यहाँ पे जो हम इनपुट पावर सप्लाई कनेक्ट करेंगे फेज सप्लाई वाली, वो फेज सप्लाई हमारा एक इस साइड देगा और एक इस साइड देगा। इसको अच्छे से समझने के लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि जो selector switch है इसको मैं एक नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट कर देता हूँ। ओके, और इसको सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर तीन और चार नंबर के पोजीशन को चेक करता हूँ। तो ये हमारा तीन नंबर का टर्मिनल है और इसके नीचे में चार नंबर है, यानी कि ये वाला और ये वाली। ओके, तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि ये दोनों कॉन्टैक्ट ओपन कंडीशन में है। तो अभी के टाइम पे तीन और चार नंबर के टर्मिनल पे हमें कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। अब हम चेक करेंगे एक और दो नंबर के टर्मिनल पे। तो एक और दो नंबर का टर्मिनल चेक कर लेते हैं। ये एक हो गया, इसके नीचे में दो मिल जाएगा आपको। ओके, तो मैं इस साइड से रख देता हूँ और यहाँ पे मैं कंटिन्यूटी को चेक कर लेता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी मिल रहा है, यानी कि आप यहाँ पे कह सकते हो कि यदि हम इस selector switch को एक नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करेंगे, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जिससे कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। ओके, तो एक नंबर का सिलेक्शन करने पर हमें कंटिन्यूटी मिलेगा एक और दो नंबर के टर्मिनल पे। ओके, अब इसके बाद मैं यहाँ पर इस selector switch को दो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट कर दूंगा। उसके बाद तीन और चार नंबर के टर्मिनल पे चेक करूंगा तो मुझे यहाँ पे कंटिन्यूटी मिल जाएगा। तो इन दो टर्मिनल पे मैं चेक कर लेता हूँ, आप देख सकते हो मुझे कंटिन्यूटी मिल रहा है। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि दो नंबर का सिलेक्शन करने पे हमें कंटिन्यूटी तीन और चार नंबर के टर्मिनल पे मिल रहा है। ओके, तो अभी तक जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो एक्सप्लेन किया इस selector switch का ऊपर वाले सेक्शन का। अब इसके नीचे में आपको दो और सेक्शन मिल जाएगा। अलग अलग selector switch में अलग अलग टाइप से होता है, लेकिन फिलहाल के टाइम पे ये जो मेरा selector switch है, इस selector switch में तीन सेक्शन है जो कि अलग अलग कॉन्टैक्ट है। यानी कि आप कह सकते हो कि ये जो सेक्शन है इसका पूरा सर्किट डायग्राम ये है। अब इसके नीचे में जो दो और सेक्शन है इनका भी सर्किट डायग्राम पूरा इसी टाइप से बनेगा। यानी कि आप यहाँ पे कह सकते हो कि आपके पास में इसी प्रकार से आठ और टर्मिनल मिल जाएगा। मैं यहाँ पे आप लोगों को पूरा टर्मिनल बना के दिखा देता हूँ। ओके, यहाँ पे हमारे पास में आठ हो गया और पहले वाला के भी बना देता हूँ। यहाँ पर पूरा एक साथ में सर्किट डायग्राम आपको बना के दिखा दूंगा। ओके, तो यहाँ पे टोटल हमारे पास में बारह टर्मिनल है जो कि इस selector switch में दिया गया है। ओके, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस selector switch में जो एक और तीन नंबर का टर्मिनल है वो आपस में शॉर्ट है। यानी कि आप यहाँ पे कह सकते हो कि ये जो हमारा एक नंबर और तीन नंबर का टर्मिनल है ये आपस में इस प्रकार से लूप है इंटरनली। ओके, हमें बाहर से कोई भी लूप लगाने की जरूरत नहीं है, अंदर से ही ये कनेक्ट है। इसी प्रकार से आपका जो यहाँ पर पांच और सात नंबर का टर्मिनल ये भी आपस में शॉर्ट है। इसके बाद जो नौ नंबर और ग्यारह नंबर का टर्मिनल है ये आपस में शॉर्ट है। यानी कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो ओड नंबर है one three five seven nine eleven, ये सभी के सभी कॉमन टर्मिनल है। तो मैंने यहाँ पे कॉमन लिख दिया। कॉमन कौन से टर्मिनल है? जो ओड नंबर है। ओके, जितने भी ओड नंबर है कॉमन टर्मिनल है। ओके, अब यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था कि ये जो एक नंबर का कॉन्टेक्ट है इसका कॉन्टेक्ट आपको मिलेगा, एक नंबर का कॉन्टेक्ट हमें मिलेगा चार नंबर, दो नंबर में। ओके, तो एक का कॉन्टेक्ट हमारा दो और तीन का कॉन्टेक्ट हो जाएगा चार में। इसी प्रकार से पांच का आएगा छह में और सात का आएगा आठ में, नौ का दस में जाएगा और ग्यारह का बारह में जाएगा। अब यहाँ पे जो कॉन्टेक्ट है ये सभी के सभी ओपन रहते हैं, कोई भी शॉर्ट नहीं रहेगा, ओपन कंडीशन में कॉन्टेक्ट रहते हैं इस प्रकार से। तो ये जो selector switch है इसके तीन सेक्शन का मैंने सर्किट बना दिया। अब यहाँ पे आपको ये समझना है कि इस selector switch में जो कॉमन टर्मिनल है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, एक, तीन, पांच, सात, नौ और ग्यारह है। ओके, इसके बाद जो हमारा पहला पोजीशन का, पहला पोजीशन का जो कॉन्टेक्ट होगा मैं यहाँ पे फर्स्ट लिख देता हूं आपके लिए। ओके, और फर्स्ट नंबर का जो पोजीशन होगा वो होगा एक और दो, वन एंड टू। इसके बाद जो हमारा सेकंड सेक्शन है उसमें आपको मिल जाएगा एक नंबर का position five and six, five and six.
इसके बाद आपका जो तीसरा सेक्शन है इसमें आपको एक नंबर का जो पोजीशन है उसका आपको मिल जाएगा नौ और दस में, यानी कि नाइन एंड टेन में आपको कंटिन्यूटी मिल जाएगा जब आप इस selector switch को एक नंबर पोजीशन पे सेलेक्ट करोगे। ओके, इसके बाद जब आप इस selector switch को दो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो selector switch है इसमें जो तीन और चार नंबर का टर्मिनल है उस पर आपको कंटिन्यूटी मिलेगा। ये हो गया पहला सेक्शन का। सेकंड सेक्शन में यदि आप चेक करोगे तो आपको सेवन और एट नंबर के टर्मिनल पे मिल जाएगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेवन एंड एट। इसके बाद तीसरे सेक्शन में आप देखोगे तो आपको ग्यारह और बारह नंबर के टर्मिनल पे मिल जाएगा कंटिन्यूटी। ओके, तो ये जो selector switch है इसका पूरा सर्किट डायग्राम ये हो गया। ओके, अब हम यहाँ पर इस selector switch का wiring करना समझ लेते हैं। तो यहाँ पे फोर टर्मिनल है एक सेक्शन का। ओके, अब जैसे कि मैंने बताया पहला और तीसरा आपस में कनेक्ट है। अब जब भी आपको इस selector switch का wiring करना है तो आप क्या करोगे, जो आपका फेज सप्लाई होगा जो कि इस selector switch में आएगा उसको लाके आपको क्या करना है कि जो एक नंबर और तीन नंबर है इन दोनों में से किसी भी एक टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट करना है। तो मैंने क्या किया, फेज सप्लाई को ले जाके मैंने एक या तीन नंबर के टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया। ओके, इसके बाद हमें क्या करना है कि जो दो नंबर का पोजीशन है इससे एक वायर को लेके जाना है और इसको जहां पे भी आपको इस्तेमाल करना है उस सर्किट के लिए लेके जाना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे जो Connection किया हूं इस Connection में यहाँ पर यदि मैं एक नंबर का पोजीशन सेलेक्ट करूं तो इस कंडीशन में मुझे इस लैंप को, यानी कि ये जो मेरा वोल्ट मीटर है इस वोल्ट मीटर को पावर सप्लाई जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा कि ये जो एक नंबर का पोजीशन वाली टर्मिनल है इस टर्मिनल को लेके जाऊंगा और जिसको भी आपको पावर सप्लाई देना है। अभी फिलहाल के टाइम पे हम एक इंडिकेशन लैंप का Connection समझते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इंडिकेशन लैंप को फेज सप्लाई प्रोवाइड कर दिया। इसके बाद आपके selector switch का जो दूसरा पोजीशन है, जैसे कि मैं यदि इसको दो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट कर दूं तो इस समय मुझे इस लैंप को ग्लो करवाना है। तो मैं क्या करूंगा कि इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाऊंगा और जिस भी इंडिकेशन लैंप को मुझे ग्लो करवाना हो उसको ले जाके पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा और न्यूट्रल पावर सप्लाई इसको डायरेक्टली मिल जाएगा। ओके, तो ये जो selector switch है इस selector switch का जो बेसिक Connection है वो Connection इस प्रकार से होगा। ओके, तो जो मैंने आपको Connection बताया वही Connection पूरा इस selector switch का अभी के टाइम पे करके रखा हूं। अब यदि मैं इस selector switch को एक नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करूं तो आप देखोगे ये वाला इंडिकेशन लैंप ग्लो होने लगा, यानी कि यहाँ पे वोल्टेज हमारा शो होने लगा है। ओके, तो अभी के टाइम पे आप ये कह सकते हो कि यदि मैं इस selector switch को एक नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करूं तो पावर सप्लाई इधर से फ्लो होगा, इधर से पावर सप्लाई नहीं फ्लो होने वाला। तो यहां से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए डायरेक्ट इस इंडिकेशन लैंप को मिल गया और न्यूट्रल पावर सप्लाई इसको डायरेक्टली मिल रहा है, तो ये इंडिकेशन लैंप ग्लो होने लगा। अब यदि मैं इस selector switch को जीरो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट करूं तो अभी के टाइम पे आप ये कह सकते हो कि selector switch हमारा किसी भी वायर में पावर सप्लाई को फ्लो नहीं करवा रहा है। ओके, इसके बाद यदि मैं इस selector switch को दो नंबर के पोजीशन पे सेलेक्ट कर दूं तो इस कंडीशन में इस वाले वायर से पावर सप्लाई फ्लो होगा, इस वाले वायर से पावर सप्लाई फ्लो नहीं होने वाला। आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला हमारा जो वोल्ट मीटर वाली इंडिकेशन लैंप है, ये इंडिकेशन लैंप हमारा वोल्टेज को शो कर रहा है। ओके, तो Auto Manual Selector Switch का वायरिंग किस प्रकार से करते हैं इसका कॉन्सेप्ट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब इसी selector switch का उपयोग करके हम किस प्रकार से डीओएल स्टार्टर में Connection करते हैं उसको भी आपको समझना होगा, तभी जाके आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो आप इस राइट वाले वीडियो पे क्लिक करके इस वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।